हेलो my dear friends, स्वागत है आपके अपने चैनल earningtips में। डियर फ्रेंड्स, आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूं कि आप अपना password forget कैसे कर सकते हैं। अगर आप Highrich online shoppe private limited में जुड़ चुके हो तो आपको password forget कैसे करना है। कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोगों की आइडिया तो ओपन है, उनको फिर भी password forget करना है। सबसे पहले मैं आपको वो मेथड दिखाऊंगा, उसके बाद मैं ये दिखाऊंगा कि अगर आपको अपनी आईडी भी भूल गई है और password भी याद नहीं है तो भी आप कैसे क्या कर सकते हो। आइए उसके बारे में विस्तार पूर्वक जानते हैं। सबसे पहले डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मेरी आईडी ओपन है, यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पे सबसे नीचे आप देख रहे हैं चेंज password, यहाँ पे देख लीजिए। जैसे ही मैंने चेंज password पे डियर फ्रेंड्स क्लिक किया, यहाँ पे क्या दिखाया जा रहा है, चेंज password करंट password, यानी कि जो मेरा करंट password है, जो मैं अभी आईडी ओपन करता हूँ जिस password से, वो मुझे यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद में न्यू password यहाँ पे एंटर करना है और कंफर्म password जो भी होगा उसको यहाँ पे डालना है, सेव चेंज, तो then आपका password चेंज होगा। लेकिन यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना होगा। ध्यान क्या रखना होगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं password should contain at least one upper case alphabet. ये देखिए डियर फ्रेंड्स, आपको एग्जांपल के लिए कि आपको क्या करना है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल के लिए बता दूं, जैसे मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ मीर, लेकिन आपको एक बात ये भी पहले बताऊं, अगर आप सिक्योरिटी चाहते हो अपने password में, अपने नाम के साथ में कभी भी password मत रखिए। लेकिन यहाँ पे आपको एग्जांपल के लिए सिखाना चाह रहा हूँ, जैसे कि मैंने एम कैपिटल में डाल दिया, आई फिर स्मॉल, are भी डाल दिया स्मॉल में। उसके बाद में कोई भी एक यहाँ पे एट द रेट हो या लेस देन हो, ग्रेटर देन हो, डॉलर हो, कोई भी साइन में यहाँ पे डाल दूं। यहाँ पे आप देखिए परसेंटेज का, जैसे कि मैं आपको बता दूं, यहाँ पे मैंने एट द रेट डाल दिया। उसके बाद में मैं आपको बता दूं फोर फाइव सिक्स एटसेट्रा कुछ भी डाल के इस तरह से आपको अपना password सेट करना चाहिए। सेव चेंज हो जाएगा। उसके बाद में आप देखिए, ये तो मैंने आपको सिखाया जिनकी आईडी ऑलरेडी ओपन है वो चेंज करना चाहें, लेकिन उसके अलावा भी आप चेंज कैसे कर सकते हो जिनको कुछ भी याद ना हो। सबसे पहले डियर फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आईडी को लॉग आउट करता हूँ। जैसे ही मैं लॉग आउट करूँगा उसके बाद में मुझे यहाँ पे क्या दिखाया जा रहा है, यूज़र नेम और password. लेकिन मुझे क्या करना है, forget your password, यानी कि forget your password, forget your user ID, जो भी मुझे forget करना है उस पर क्लिक करना है। सबसे पहले मैं password पे क्लिक करूंगा, इंटर यूज़र आईडी, यहाँ पे मुझे क्या अपनी यूज़र आईडी डालनी है, सेंड यानी कि आपको मेल में आना चाहिए, यहाँ सेंड बाय एसएमएस यानी कि जो उसके साथ में मेल है उसके अंदर आपको आ जाएगा password. अगर आप चाहते हो एसएमएस के द्वारा, यानी कि जो आपका मोबाइल नंबर उसके साथ में टाई अप था जिस दिन आपने ज्वाइनिंग लगाई थी, आपको कम से कम एटलीस्ट वो तो याद हो ताकि उसमें आ जाएगा। आपको यहाँ पे आईडी नंबर डालना और सेंड बाय एसएमएस पे करना है, तो आपके जो फ़ोन नंबर है उसमें आपको आपका आईडी नंबर भी और password भी आ जाएगा।
उसके बाद में यहाँ पे करेंगे forget your user ID. Forget your user ID पे यहाँ पे आपको क्या करना है, इंटर मोबाइल नंबर। आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करना है, सेंड बाय एसएमएस, then आपको आ जाएगा। मतलब आपकी समस्या का समाधान मिल चुका है। थैंक यू डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अभी तक अगर आप highrich online shoppe private limited में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा कंटेक्ट नंबर मिलेगा, साथ ही साथ में highrich का प्लान भी आपको मिल जाएगा, जो कि आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आप इसका पूरा प्लान जान सकते हो कि इसमें हमें वर्क कैसे करना है, कैसे कैसे हमें हमारी अर्निंग होगी, कैसे हमारी टीम ग्रो होगी। साथ ही साथ में इसमें आपको एक और वीडियो मिलेगी कि आप यहाँ पे सोशल मीडिया से अच्छी खासी ज्वाइनिंग कैसे ला सकते हो। साथ ही साथ आपको एक और बात कहना चाहूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप ज़रूर से चेक कीजिएगा, वहाँ पे आपको SOCIAL MEDIA HANDLE भी मिल जाएंगे ताकि आप हमारे साथ में ज्वाइन हो सकते हो, चाहे वो फेसबुक हो, ट्विटर हो, कोई सा भी अकाउंट हो, चाहे वहाँ पे आप हमारे साथ में जुड़ सकते हो और ये देख सकते हो कि हम प्लान को कैसे प्रमोट करते हैं। Thank you.